आज मैं आपके साथ में एक ऐसा फेशियल शेयर कर रही हूँ जिससे आप अपने चेहरे पर इंस्टेंट तो ग्लो लाएंगे, साथ में ये आपकी स्किन से दाग धब्बों को भी दूर करेगा और घर पर रहकर आप ये फेशियल कर सकते हैं, वो भी हमारे घर के सामान से। तो आपको सबसे पहले क्या लेना है, एलोवेरा जेल ले लेना है। इसमें दो स्टेप होंगी, एक हम बनाएंगे स्क्रब और एक हम बनाएंगे face pack. तो face pack हम बनाएंगे multani mitti में कुछ चीज़ें मिलाकर, जिससे आपकी स्किन को ये टाइट करेगा, ग्लो लाएगा और चेहरे पर पिगमेंटेशन, झाइयाँ, काले निशान, पिंपल, एक्ने को भी दूर करेगा। जो भी हमारी स्किन पर प्रॉब्लम होती है उसको दूर करने के लिए और चेहरे को साफ़ करने के लिए जो भी वाइट हेड्स हो जाते हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे। तो इसके लिए आपको लेना है aloe vera gel. Aloe vera gel आप प्लांट वाला भी ले सकते हैं। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है राइस फ्लोर, चावल का आटा। चावल का आटा नेचुरल स्क्रब का काम करता है और aloe vera gel, aloe vera gel हमारी स्किन से झाइयाँ, काले दाग धब्बों को दूर करता है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड कर लेना है ग्राम फ्लोर बेसन। बेसन हमारी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, चेहरे का मेल रिमूव करता है और स्किन को सॉफ्ट बनाता है। और चावल का आटा जो होता है उसमें एंटी एजिंग गुण पाए जाते हैं, जो हमारी स्किन से समय से पहले यदि झुर्रियाँ दिखने लग जाती है तो ये झुर्रियों को दूर करने का काम करता है, स्किन को फेयर बनाता है और जो भी हमारे फेस पर वाइट हेड्स हो जाते हैं उनको दूर कर देता है। तो आपको क्या करना है, अब आपको इसमें ऐड कर लेना है लेमन की कुछ ड्रॉप ऐड कर लेना है, पाँच से छः सात, क्योंकि लेमन में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। डायरेक्ट फेस पर नहीं लगाना चाहिए, आप कोई भी face pack में मिलाकर स्क्रब में तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड कर लेना है कर्ड दही। अब आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। दही हमारी स्किन से दाग धब्बों को दूर करता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है, स्किन पर ग्लो को बढ़ा देता है। जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है ये उनके लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है दही। दही में लैक्टिक एसिड भी होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेना है। यदि आपको शादी पार्टी या कहीं भी जाना हो या फिर आप घर पर रहकर अपने फेस पर फेस केयर करना चाहते हैं, स्किन केयर करना चाहते हैं, चेहरे पर ग्लो लाना चाहते हैं बिना साइड इफ़ेक्ट वाली चीज़ों का यूज़ किए, वो भी नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके चेहरे पर ग्लो लाना चाहते हैं, फेशियल ज़रूर करें, वो भी आसानी से इसको कोई भी कर सकते हैं, मेन वुमेन दोनों ही।
तो ये फेस
तो सबसे पहले फेस को वॉश करना है, इसके बाद में आपको इसको पूरे फेस पर अप्लाई करना है। ये आपकी स्किन से वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स को रिमूव करेगा। स्किन पे जो भी डेड सेल्स होते हैं, जो भी मेल होता है, कालापन होता है, स्किन बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है फेस पर धूप में जाने से, सन टैनिंग, सनबर्न, और ये पिगमेंटेशन को भी दूर करेगा, चेहरे पर ग्लो भी लाएगा। तो पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई करके आपको क्या करना है, अच्छे से मसाज करना है।
मसाज करने से जो भी आपकी स्किन पर मेल होगी, गंदगी होगी, वो निकल जाएगी और स्किन एकदम सॉफ्ट और क्लीन हो जाएगी। तो पूरे फेस पर अच्छे से अप्लाई करके मसाज करना है। मसाज आपको कम से कम पाँच से आठ मिनट तक अच्छे से पूरे फेस पर मसाज करनी है। और जो भी इंग्रेडिएंट हमने ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल हैं और नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके हम ये फेशियल कर रहे हैं जो आपकी स्किन पर इंस्टेंट ग्लो लाएंगे। और इसको टीनेजर से लेकर किसी भी एज के लोग कर सकते हैं जो बाहर जाकर पार्लर जाकर फेशियल कराना नहीं चाहते और चेहरे पर ग्लो लाना चाहते हैं, तो ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद ये फेशियल है। अच्छे से पूरे फेस पर मसाज करेंगे, ये आपके फेस को एकदम क्लीन और सॉफ्ट तो बनाएगा, साथ में चेहरे पर ग्लो को भी बढ़ा देगा। जो स्किन टैनिंग हो गई है, रूखी सूखी एकदम बेजान हो गई है, तो ये चेहरे पर एकदम चमक लेके आएगा। अच्छे से मसाज करना है, नोज़ के आसपास भी अच्छे से मसाज करें। जो वाइट हेड्स हो जाते हैं, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा बेकार लगते हैं, और चावल का आटा नेचुरल स्क्रब का काम करता है। ये आपकी स्किन से जो भी वाइट हेड्स हो जाते हैं उनको एक बार में ही रिमूव कर देगा। जिनके वाइट हेड्स बहुत ज़्यादा दिखते हैं और देखने में बहुत ही ज़्यादा गंदे लगते हैं, तो जब भी आपको लगे कि आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा टैनिंग हो गई है, बहुत ज़्यादा वाइट हेड्स दिख रहे हैं, तो आप ये फेशियल बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो अच्छे से मसाज करें, पूरे फेस पर अच्छे से मसाज करेंगे। मसाज करने के बाद में आपको क्या करना है, अच्छे से मसाज करना है नीचे से ऊपर की ओर। फिर आपको नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश करना है, अच्छे से फेस को वॉश कर लेना है। और आप देखेंगे एक बार में आपके फेस पर बहुत ही ज़्यादा ग्लो आएगा, फेस इतना साफ़ हो जाएगा एक बार में ही। तो आप देख सकते हैं फेस एकदम क्लीन हो जाता है और सॉफ्ट हो जाता है। इसी तरह से आप भी अपने फेस को सॉफ्ट बना सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप जो है वो है face pack. तो face pack बनाने के लिए आपको एक बाउल लेना है। इसके बाद में आपको इसमें ऐड करना है multani mitti पाउडर। मुल्तानी मिट्टी बहुत ज़्यादा ठंडी होती है और हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। जिनको बहुत ज़्यादा पिंपल मुहासे एकने हो जाते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है और इसको कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। multani mitti एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है जो हमारी स्किन और हमारे हेयर के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो multani mitti आपको ले लेना है एक से दो चम्मच। और multani mitti हमारी स्किन से जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होता है उसको एब्जॉर्ब कर लेती है, चेहरे पर जो भी गंदगी होती है उसको दूर कर देती है।
नेक्स्ट आपको इसमें ऐड कर लेना है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हमारी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है, स्किन से जो भी टेनिंग हो जाती है फेस पर उसको भी दूर करता है और अंडर आई डार्क सर्कल को भी रिमूव करता है और ये हमारी स्किन पर चमक लाता है, ग्लोइंग बनाता है हमारे फेस को। और multani mitti हमारी स्किन को टाइट भी करती है, जैसे कि समय से पहले फाइन लाइंस रिंकल आ गए हैं तो आप multani mitti का face pack ज़रूर अप्लाई करें। यदि आपके पास में टाइम नहीं है स्क्रब करने का तो आप ये face pack ही अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, इसमें ऐड करना है वाइल्ड टर्मरिक कस्तूरी हल्दी। कस्तूरी हल्दी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। ये हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाती है, ये एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक भी होती है, साथ में हमारी स्किन को निखारने फेयर करने का भी काम करती है और काले दाग धब्बे निशान को भी दूर करती है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है हनी, शहद। शहद हमारी स्किन से ड्राइनेस को तो दूर करता है, साथ में दाग धब्बे झाइयाँ पिगमेंटेशन को भी दूर कर देता है। स्किन पे जो भी काले निशान हो जाते हैं उनको धीरे धीरे करके हल्का करता है।
तो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट।
इंग्रेडिएंट आपको इसमें ऐड कर लेना है दही। दही ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। दही हमारे चेहरे पर ग्लो भी लाता है, दाग धब्बों को दूर करता है, पिगमेंटेशन को दूर करता है, स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और ये हमारी स्किन पर ग्लो को बढ़ाता है, जिससे आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग हो जाती है। तो अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से मिक्स करना है और ये face pack बनके रेडी है। तो इसको जब आप चेहरे पे लगाएंगे तो आपके फेस पर बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा और ये आपकी स्किन को टाइट बनाएगा। यदि समय से पहले आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा फाइन लाइन्स रिंकल दिखने लगे हैं, झुर्री आ गई हैं, आंखों के नीचे लाइनें दिखने लगी हैं, तो आपको ये face pack ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि multani mitti हमारी स्किन को टाइट करती है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपको इसको मिक्स कर लेना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, इसी तरह से बनाना है। और अब आपको इसको पूरे चेहरे पर अच्छे से लगाना है, पूरे फेस पर अच्छे से लगाना है। इसको नेक पर भी ज़रूर लगाना है। मैंने सिर्फ फेस पर ही अप्लाई किया है, आप इसे नेक पर भी ज़रूर लगाएं। आप चाहें तो इसे, ये फेशियल आप नहाने से पहले करें और नहाने से पहले करेंगे तो आप इसको नेक पर भी अच्छे से लगा लेंगे। और नेक पर भी लगाना ज़रूरी है क्योंकि हमारी स्किन इवन दिखे। तो इस फेशियल में जो भी इंग्रेडिएंट मैंने ऐड करे हैं वो सारे नेचुरल हैं और इसको मैन वुमेन कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और जब भी आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल लगती है, चेहरे पर बिल्कुल भी ग्लो नहीं रहता, वाइट हेड्स दिखते हैं फेस पर और आपके पास में इतना टाइम ही नहीं है कि आप पार्लर जाकर अपना फेशियल कराएं, तो आप ये फेशियल घर में ज़रूर करें। अच्छे से सबसे पहले आपको करना है स्क्रब, इसके बाद में आपको करना है अपने फेस पर face pack का यूज़। तो टू स्टेप है इसकी, बहुत ही आसानी से आप भी अपने चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो ला सकते हैं नेचुरल चीज़ों का यूज़ करके। नेचुरल चीज़ें हमारी स्किन को हार्म नहीं करती है और साथ में हमारी स्किन को ग्लो भी देती है, वो भी नेचुरल ग्लो। तो अच्छे से कम से कम 20 मिनट तक इसको लगाकर ऐसे ही छोड़ देना है। जब ये ड्राई हो जाए तब आपको नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लेना है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.